क्षेत्र के विकास को लेकर लड़ रहा हूं विधानसभा चुनाव, आम आदमी पार्टी प्रत्याशी हिदायतुल्लाह शाह। बलरामपुर जनपद के तुलसीपुर विधानसभा क्षेत्र से आम आदमी पार्टी से घोषित प्रत्याशी हिदायतुल्लाह शाह द्वारा मीडिया से मुखातिब होकर कहा गया कि मैं विकास को लेकर चुनाव लड़ रहा हूं। प्रत्याशी हिदायतुल्लाह शाह ने दिल्ली में अरविंद केजरीवाल का बढ़ चढ़कर सराहना की। उन्होंने उनके कई योजनाएं भी बताई। उन्होंने बताया कि जिस तरह से स्वास्थ्य सुविधा दिल्ली में है उस तरह सुविधा कहीं पर भी नहीं है। आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी हिदायतुल्लाह शाह ने बताया कि जनता हमें काम पर वोट देगी। उन्होंने बताया कि हमारा विकास का मुद्दा है स्वास्थ्य और शिक्षा, जिसको लेकर हम लोगों के बीच पहुंचकर अपने पक्ष में मत देने की अपील कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर हमारी सरकार बनती है तो दिल्ली के जैसा सुविधाएं भी दी जाएगी।
आम आदमी पार्टी हमारी जो दिल्ली में है, हम छः साल के अंदर तीन बार मुख्यमंत्री बने। छः साल के अंदर हमारी साठ दिन में सरकार गिर गई, कांग्रेस पार्टी ने गिरा दिया। उसके बाद में जनता हमें इतना पसंद की, जब फर्स्ट हम इलेक्शन लड़े दिल्ली के अंदर तो हम जो तीस से छत्तीस सीट जीते। लेकिन जब दोबारा इलेक्शन फिर जो मालूम है कांग्रेस पार्टी ने हमारी बहुमत खींच लिया, तो हम आम आदमी पार्टी हमारी वहाँ पे सिक्सटी सिक्स सीट ले ली, साठ छः छियासठ सीट जीती। इस वजह से जनता हमें पसंद कर रही है। अब अगर तीर्थ यात्रा अगर करना हो दिल्ली के अंदर तो पचास आदमी का फॉर्म भरिए और तीर्थ यात्रा फ्री में करिए, जबकि यहाँ के बच्चे लोग भी अपने माँ बाप को तीर्थ यात्रा नहीं करा पाते हैं, लेकिन हमारी पार्टी जो है वहाँ तीर्थ यात्रा जो है फ्री में कराती है। यानी पूरे हिंदुस्तान पे आपको जहाँ घूमना है वहाँ घूमिए, और हमारे मुसलमान भाइयों को सब्सिडी देती है। और दूसरी बात, तीन सौ यूनिट हमारी जो है अरविंद केजरीवाल साहब तीन सौ यूनिट फ्री किए हैं। दूसरी बात, मोहल्ला क्लीनिंग है। चौथी बात यह है कि जो हमारे यहाँ जो स्कूल का जो शिक्षा का जो है, एक मक्खी भी नहीं बैठ सकती है। इस तरीका से संगे मरमर पत्थर लगा हुआ है, और यहाँ संगे मरमर पत्थर तो मंदिर में भी नहीं लगा है, मस्जिद में भी नहीं लगा है, स्कूल की क्या बात करते हो। दूसरी बात, अगर यहाँ पे अगर एक्सीडेंट होता है तो आप हॉस्पिटल में अगर लेके जाते हैं तो पुलिस वाला आपको चार बात सुनाता है, लेकिन हमारे यहाँ अगर दिल्ली के अंदर अगर आप हॉस्पिटल में लेके जाते हैं, एक्सीडेंट होता है तो एक रुपये से लगा करके और दस लाख तक, पचास लाख तक दवा फ्री में होता है, दस रुपये में होता है। हड्डी टूट गया तो उसका भी फ्री में, ऑपरेशन का कोई भी सामान हो तो टोटल दवा फ्री में। स्वास्थ्य जितना अच्छा दिल्ली में है उतना पूरे भारत में कहीं नहीं है। हमारे सामने जो है अमित शाह भी आए थे और जो है मोदी जी भी आए थे, और हमारे भाई राहुल जी आए थे और प्रियंका गांधी भी आई थी। सबको हम लोगों ने झाड़ू लगा करके साफ कर दिया।
अच्छा, आप जब क्षेत्र में जनता के बीच जाते हैं तो किस उद्देश्य से आप वोट मांगते हैं?
जनता हमारे काम के ऊपर वोट दे रही है। जो दिल्ली में एक बार गया है और हमारे दिल्ली को देखा है, वो चाहे कोई भी कास्ट का हो, चाहे वो ब्राह्मण कास्ट का हो या मुस्लिम कास्ट का हो या ओबीसी कास्ट का हो, कोई भी कास्ट का हो, जनता जो है हमसे जुड़ती है हमारे काम के ऊपर।
अच्छा, कांग्रेस का एक नारा था जो कि प्रियंका गांधी जी ने कहा था कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, इसके बारे में क्या कहेंगे?
हम्म हम्म। इसके बारे में ये कहना चाह, चाहता हूँ कि प्रियंका गांधी नहीं, राहुल गांधी चला रहे हैं। प्रियंका गांधी को अगर पूरा बागडोर दिया जाता तो अब तक देश का प्रधानमंत्री होते, लेकिन अब अब जो है कांग्रेस एकदम साफ हो गई है। कांग्रेस का तो नाम ही मत लो। कांग्रेस भी साफ हो गई है, बसपा भी साफ हो गई है, सपा भी साफ हो गई है। अब इस टाइम दो ही पार्टी चल रही है, जो आम आदमी पार्टी और, और जो सात साल के अंदर हमारी पार्टी की है उस चीज़ को देखिए। दिल्ली के अंदर हमारी पूरी पूर्ण बहुमत सरकार है और जो है इस टाइम जो है हम जो है पंजाब में पूर्ण बहुमत सरकार बनाने जा रहे हैं और गोवा में भी बनाने जा रहे हैं।
अच्छा, आपका विकास का मुद्दा क्या होगा?
विकास का मुद्दा मुद्दा जो है हमारा विकास का मुद्दा है जो स्वास्थ्य और स्कूल, और जो नवा युग जो पढ़े लिखे हैं, बारहवीं जो पास हैं, उनको पाँच हज़ार रुपया भत्ता दिया जाएगा। औरतों को एक हज़ार रुपया जो है मालूम है महीने का भत्ता दिया जाएगा और बच्चों को अच्छा स्कूल दिया जाएगा दिल्ली के जैसा, और मोहल्ला क्लिनिक दिया जाएगा। हर एक गांव में मोहल्ला क्लिनिक रहेगा।